नमस्कार दोस्तों, global veer yodha's में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आप ये जानते हैं कि हमारा देश शुरू से ही वीरों और महान संतों की धरती माना गया है। आज मैं आपको ऐसे महान पुरुष के बारे में बताने जा रहा हूं जो विश्व में हिंद की चादर के नाम से जाने जाते हैं। हिंद की चादर श्री गुरु तेग बहादुर जी ने धर्म की रक्षा के लिए महान कुर्बानी दी थी, जिनकी कुर्बानी के बाद मुगलों के जुल्म से प्रताड़ित जनता अपने हकों के लिए जुल्म से टक्कर लेने के लिए तैयार हो गई थी। श्री गुरु तेग बहादुर जी का जन्म 1 अप्रैल 1620 ईस्वी को अमृतसर में श्री गुरु हरगोविंद साहिब के घर माता नानकी की कोख से हुआ था। आपका बचपन का नाम त्यागमल रखा गया। आप गुरु साहिब के सबसे छोटे पुत्र थे। गुरु तेग बहादुर जी बचपन से ही संत स्वरूप, अडोल चित्त, निर्भय स्वभाव के व्यक्ति थे। गुरु जी कई कई घंटों तक समाधि में लीन रहते थे। गुरु हरगोविंद साहिब ने आपको शिक्षा अपनी देखरेख में ही दिलाई थी। गुरु तेग बहादुर जी शुरू से ही विद्वान, सुरवीर, शस्त्रधारी, धर्म और राजनीति में निपुण थे। 1634 में गुरुजी ने अपने पिताजी के साथ मिलकर करतारपुर के युद्ध में अपनी तलवार का अद्भुत परिचय दिया था। 1634 ईस्वी में गुरुजी का विवाह माता गुजरी जी से हुआ। गुरुजी हमेशा एकांत में रहकर परमात्मा का सिमरण करते थे। गुरु हरगोविंद जी के ज्योति ज्योत समाने के बाद आप गांव बकाला में आ गए। यहाँ गुरुजी 20 वर्ष तक सिमरन करते रहे और यहीं पर गुरु तेग बहादुर जी को नौवें गुरु की उपाधि मिली और गुरु नानक देव जी के गद्दी के नौवें वारिस बने। इस तरह गुरु रूप में प्रकट होने के बाद गुरुजी ने दूर दूर तक धर्म का प्रचार किया। बकाले से कीरतपुर पहुंचकर वहां गुरुजी ने कहलूर के राजे से जमीन खरीदकर आनंदपुर साहिब नगर बसाया, जहां गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। उस समय मुगल बादशाह औरंगजेब के हुक्म अनुसार कश्मीर का सूबेदार शेर अफगान तलवार के जोर पर कश्मीरी हिंदुओं को मुसलमान बना रहा था। कश्मीर के दुखी पंडितों ने गुरुजी के आगे फरियाद की कि वह उन्हें इस संकट से मुक्त कराएं। पास खड़े गोविंद राय सब कुछ सुन अपने पिता गुरु तेग बहादुर जी को हिंदू धर्म की रक्षा के लिए अपना जीवन बलिदान करने के लिए प्रेरित करते हैं। बाल्यावस्था में इतना साहस देख गुरु तेग बहादुर जी बालक गोविंद राय से बहुत खुश हुए। इसके बाद गुरु तेग बहादुर जी अपने पांच सिखों सहित औरंगजेब के दरबार पहुंचे और कहा कि अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूं तो सभी मेरे पीछे इस्लाम कबूल कर लेंगे। यदि तुम मुझे इस्लाम कबूल न करवा सके तो तुम कभी भी किसी को इस्लाम कबूलने के लिए मजबूर नहीं करोगे। औरंगजेब गुरुजी की बात से सहमत हो जाता है।
इसके बाद गुरुजी को उनके सिखों सहित कैद कर लिया गया और अनेकों यातनाएं दी गई, पर गुरुजी अडोल रहे। गुरुजी की दृढ़ता को देख मुगलों ने पहले आपके सिखों को शहीद किया। भाई मतीदास को आरे से चीर दिया गया, भाई सतीदास को रुई में लपेटकर जला दिया गया, भाई दयाले को उबलती देग में डालकर शहीद कर दिया। अंत में गुरुजी भी शहीदी के लिए तैयार हो गए। पहले गुरुजी ने स्नान किया और बरगद के पेड़ के नीचे बैठ जपुजी साहिब का पाठ करते हैं और परमात्मा को याद करते हैं और शीश झुकाते हैं। जलाद आता है और तलवार से आपका सिर धड़ से अलग कर देता है। इस तरह 16 नवंबर 1675 ईस्वी को आपने हिंदू धर्म की रक्षा के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया। इस महान बलिदान के कारण गुरुजी को शहीदों के सरताज हिंद की चादर धर्म रक्षक श्री गुरु तेग बहादुर जी को पूरे भारत में हमेशा याद रखा जाएगा। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की कहानी? प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।